नमस्कार, capital TV का खास शो चुनावी कुंडली देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। 2024 में पीएम मोदी को मात देने के लिए विपक्षी गठबंधन इंडिया का गठन किया गया था। तमाम वादे और दावे किए गए थे। बताया जा रहा था कि ये गठबंधन मिलकर चुनाव लड़ेगा। हालांकि ऐसी तस्वीर तो सामने नहीं आई। कहीं-कहीं गठबंधन जरूर हुआ है, लेकिन ये नाम मात्र का ही है। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस बार के चुनाव में जो विपक्षी पार्टियों की तरफ से दावे किए जा रहे थे कि मोदी को सत्ता से बेदखल कर दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा, विपक्षी गठबंधन मजबूत है और 2024 के चुनाव में विपक्षी गठबंधन की सरकार बनेगी, तो क्या कहती है विपक्षी गठबंधन इंडिया की कुंडली? इसे जानना और समझना बहुत जरूरी है। इसी को समझने के लिए, इस पे तमाम अपडेट के लिए मेरे साथ जुड़े हैं स्टूडियो में Acharya Himanshu Upmanyu जी। आचार्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। राधे राधे राधे।
राधे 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 राधे।
विपक्षी गठबंधन का गठन तो हो गया, हालांकि वो जमीन पे तो नजर नहीं आया, लेकिन अगर विपक्षी गठबंधन की कुंडली में देखें, तैयारियां तो बहुत सारी की गई थी, कई रैलियां भी हुई, लेकिन क्या ऐसी बात रही कि ये विपक्षी गठबंधन तितर बितर हो गया?
देखिए, अब उसका बेस किसी भी कुंडली को समझने के लिए उसका बेस समझना होता है। तो विपक्षी गठबंधन का जो मतलब ऐलान हुआ, जो जिस दिन जो है इन्होंने कहा 18 जुलाई सन 2023 तीन बजकर पचास मिनट दोपहर के समय, और बैंगलोर था वो प्लेस, वो स्थान जो था वो बैंगलोर था। तो जब इस कुंडली का निर्माण होता है तो बड़ी रोचक कुंडली बनती है। वृश्चिक लग्न की कुंडली है। देखिए, वृश्चिक लग्न की कुंडली हो और चतुर्थ दृष्टि मंगल की हो, तो मैं कहता हूं, मैंने BJP की कुंडली पर जब बात की है तो मेरी और आपकी एक बात हुई थी, उस पर बात यह हुई थी कि मंगल जहां दृष्टि डालता है सजीव चीजों का नाश करता है। तो लग्न पर दृष्टि डाली है तो सजीव क्या है? व्यक्ति और उसका व्यक्तित्व। तो निश्चित तौर पर उस व्यक्तित्व की ही हानि हो रही है, जिस कारण से इंडी गठबंधन को जब आप देखती हैं तो हमारे यहाँ कानपुर परिक्षेत्र से मैं आता हूँ, वहाँ एक कहावत है, सांपों का गठवा बांधेगा कौन। सांप आप अगर एक को पकड़ कर लाएंगे दूसरा भग जाएगा, दूसरे को पकड़ कर लाएंगे तीसरा भग जाएगा, क्योंकि वो सब भगते भग रहे होते हैं। तो वही स्थिति इनकी है। और इनके साथ इतनी समस्याएं क्यों लगातार हो रही हैं कि कोई कहीं कोई कुछ कर दे रहा है, कहीं कोई कुछ कर दे रहा है। वृश्चिक लग्न जातक की हो या संस्थान की हो, जब ऐसे संस्थान की होती है तो निश्चित तौर पर यह कहना चाहिए वो संस्थान, वो संस्था ऐन मौके पर अपने साथ के लोगों को धोखा देने के लिए जाना जाता है। क्यों? क्योंकि वृश्चिक अर्थात कौन? बिच्छू। आप जल में डूब रहा हो, एक संत की कहानी, साधु की कहानी हम सभी सुनते हैं कि जब वो जल में डूब रहा था तो उसे निकालने के लिए वो साधु अपने हाथ में उठाता है और वो बिच्छू जैसे ही पानी से बाहर आता है संत के हाथ में, उसके हाथ में ही डस लेता है। ऐसी ही स्थिति इस गठबंधन की है। क्यों? क्योंकि वृश्चिक लग्न की कुंडली है और लग्नेश की दृष्टि है, तो लग्न बहुत मजबूत है, तो ये स्वभाव भी बहुत मजबूत है। जो इनको लेकर बाहर आएगा वो स्वयं उनके विष का शिकार होगा।
जी।
मैं ये बहुत स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूं, इंडी गठबंधन के जीतने पर अगर बात कर ली जाए कि भाई जीत सकते हैं या नहीं जीत सकते हैं, क्योंकि मेरा आधार कोई, मैं राजनीतिक व्यक्ति तो हूं नहीं कि मैं इस पर जो कोई राजनीतिक टिप्पणी कर सकूं, तो निश्चित तौर पर मैं जैसा कि इनकी कुंडली देख पा रहा हूं, शनि की महादशा, शुक्र का अंतर और बृहस्पति का प्रत्यंतर,
हम्म।
अब ये कितने हद तक कामयाब हो सकते हैं, तो निश्चित तौर पर मैं कह सकता हूं कि बहुत अधिक कामयाबी इनके हाथ लगती हुई नहीं दिखाई दे रही है। उसका कारण बहुत ही स्पष्ट है, क्योंकि ना तो एक भी परिवर्तन योग है और ना ही एक भी अतिविशिष्ट योग है। जिसने भी इनको ये इस समय संगठन की घोषणा करने या संगठन बनाने की सलाह दी, वो ज्योतिषी जानकार व्यक्ति था।
जी।
मैं क्यों ऐसा कह रहा हूं, क्योंकि पुष्य नक्षत्र में जाकर के घोषणा करना, बस उस व्यक्ति ने दिन बताया था, समय नहीं बताया था, वहीं ये मात खा गए। क्योंकि पुष्य नक्षत्र में आपने घोषणा तो कर दी, लेकिन वृश्चिक लग्न हो गई। भाई शनि और मंगल वैसे ही आपस में जो है बनती नहीं है, ऊपर से सप्तम से सप्तम पूर्ण दृष्टि, दोनों जो है बलवान अवस्था में देख रहे हैं। पर एक आपको अगर याद हो तो मैंने आपसे एक योग का बहुत समय पहले जब हम लोग कुंडली पर बात करते थे तो एक जिक्र किया था, शुक्र और मंगल कहीं ना कहीं व्यक्ति के चरित्र को दूषित कर देते हैं। और जो इंडी गठबंधन है, इनके दसम भाव में शुक्र और मंगल की युति है। शुक्र और मंगल की युति अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न करती है। मैं बहुत मतलब वो योग नहीं खराब है, अत्यधिक ऊर्जा उत्पन्न करती है। इसीलिए आप देख रहे हो चुनाव में बहुत जो है लोगों को लगता हो कि भाई इतनी भीड़ कहां से आ जा रही है, तो ये यही कारण है कि ऊर्जा तो अत्यधिक उत्पन्न करता लेकिन चरित्र दूषित कर देता है, क्योंकि ऊर्जा को संभाल पाना संभव नहीं।
लेकिन लेकिन भले ही वो जमीन पे तो नजर नहीं आया, लेकिन बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े राज्यों के मुख्यमंत्री सब इसमें शामिल हो गए।
मैं
28 दल थे, इन बड़े-बड़े नेताओं में भी क्या कोई कमी थी जिसकी वजह से ये सक्सेस नहीं हो पाए?
मैं वही तो आपसे कह रहा हूं कि ऊर्जा तो बहुत उत्पन्न की उसने, तो बहुत सारे लोग आ गए, यहां से भी आ गए, वहां से भी आ गए, इसलिए भीड़ दिखती है ना वो आपको जो है बहुत सारे लोगों की, मैं उस वही कह रहा हूं। लेकिन चरित्र दूषित कर देता है। कितने भी लोग आ जाएं, कितने भी एक साथ आए, लेकिन चरित्र का जो दूषित होना है वो नहीं बचा पाएंगे ये सभी। तो इसी कारण से इस गठबंधन को लेकर लोगों के बीच में मतलब जो है जो आप देखते हैं कि भाई अब राजनेताओं का काम है वो अपनी बात कहते हैं, मेरा काम है ज्योतिषी तौर पर गणना करना, वो सभी अपनी जो है राजनीतिक गणनाएं कहते हैं, भाई उनका दावा है कि वो जीतेंगे, BJP का दावा है कि वो जीतेंगे, हमारा उससे क्या लेना देना। लेकिन मैं निश्चित तौर पर जो कुंडली एनालिसिस कर पा रहा हूं उसके आधार पर यह कह सकता हूं कि षष्ठे मतलब जो है द्वितीयेश, द्वादशेश, सप्तमेश और तृतीयेश पराक्रम भले ही करें, लेकिन इनके हाथ कर्म करने का अवसर नहीं आने वाला है, क्योंकि कर्म भाव पर शनि की दृष्टि है और वहां पर मंगल की उपस्थिति निश्चित तौर पर सुख इनका बाधित होने वाला है।
बिल्कुल, लेकिन वादे तो किए गए हैं, दावे भी किए गए हैं, कई बयान भी आते हैं। सीटों की बात करें तो कितनी सीटें तक हासिल कर पाएगी ये विपक्षी गठबंधन इंडिया?
सीटों की बात कर लूं तो आंकड़ा जो है इस, इस गठबंधन का सौ के आसपास, पूरे पूरे गठबंधन का आंकड़ा जो है वो सौ के आसपास रहने वाला है।
सिमट जाएगा।
तो जो कि इनके लिए मतलब उसका कारण भी मैं आपको बता दूं सौ का क्यों हो जाएगा, क्योंकि शनि में शुक्र का अंतर है, शुक्र जो है वो बैठा हुआ है दसम भाव में, तो कहीं ना कहीं मतलब जो है कार्यक्षेत्र की वृद्धि कर रहा है। लेकिन वो मैं इसमें और एक आपको चीज बता दूं, ये इसमें सीटें कांग्रेस की कम होंगी, अन्य दलों की अधिक होंगी जो इनके साथ गठबंधन में अलायंस में है।
हम्म, अलायंस में जी।
उसका कारण ये है कि सप्तमेश जो है वो अपने दशा के अंतराल में तो जो आपके संबंध होते हैं जिनके साथ, उनको आगे बढ़ा देता है, आपको पीछे कर देता है।
अच्छा जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है वो आपसे समझना चाहेंगे। हालांकि अलायंस हो गया, कई कई राज्यों में अलायंस के जरिए सीट शेयरिंग भी हुई, सीट शेयरिंग के हिसाब से चुनाव पे भी सारे उम्मीदवार उतरे, लेकिन क्या ये अलायंस, क्या ये विपक्षी गठबंधन में एकता है वो चुनाव के बाद टूट जाएगी? सिर्फ नाम का ही है भले गठबंधन, लेकिन क्या इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो जाएगा कि हमारे रास्ते अलग अलग हो गए हैं?
मैं आपसे पहली बात जो मैंने आपसे कही, अगर आपने उसे सुना हो, कि लग्न ही वृश्चिक है, और जब वृश्चिक लग्न है तो निश्चित तौर पर आपने बाहर निकाला है पानी से बिच्छू को तो डंक तो पड़ेगा ही पड़ेगा, वो सब एक दूसरे को काटने के लिए तैयार बैठे होंगे।
मतलब लड़ाई फूट अभी बाकी है,
फूट अभी बाकी है, तो निश्चित तौर पर आप ये मान लीजिए, और इस फूट का इंतजार आपको करना होगा, बहुत जल्द ही जो है पता चल जाएगा। आप देखेंगे कि ये जैसे ही चुनाव परिणाम आएंगे उसके बाद ही इसके रिजल्ट आने लग जाएंगे, और संभवतः 2025 तक इस संगठन का नाम आपको नहीं मिलने वाला है। संगठन ही खत्म हो जाना चाहिए 2025 अक्टूबर से लेकर 2025 दिसंबर के बीच में। आप पाएंगी कि ये जो संगठन है ये सिर्फ नाम का बचा होगा, दो चार पार्टियां बची हों तो बची हों, वरना कोई नहीं बचा होगा,
मतलब इसका समय सीमा बहुत कम होगा।
बहुत कम है।
जी
ये गठबंधन ही मोक्ष को प्राप्त हो जाएगा। उसका कारण मैं आपको बता दूं, क्योंकि केतु का काम होता है मोक्ष देना, और केतु इनके जो है लग्न के आधार पर देखा, इनकी कुंडली के आधार पर देखा जाए तो द्वादश भाव में बैठा हुआ है, तो निश्चित तौर पर केतु मोक्ष दिलाएगा, और वो समय होगा अक्टूबर।
<laughs> जी। जी। हम्म।
क्यों मोक्ष दिलाएगा? क्योंकि जो है सप्तमेश सप्तम मारक होता है, ठीक, द्वितीयेश वो भी मारक होता है, ठीक, उसमें जो है चुनाव हो रहे हैं, और फिर उसके बाद में जब सप्तमेश मारक और जो है द्वादशेश केतु जब आएंगे दशा में तो निश्चित तौर पर मोक्ष ही करा देंगे।
हम्म।
तो ये तय मानिए कि वो अक्टूबर से दिसंबर तक का समय होगा जिसमें जो है आप पाएंगे कि ये जो अलायंस है इनका वो अपने धरातल पर उपलब्ध नहीं होगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी जानकारी दी। जाते जाते कुछ और आप कहना चाहेंगे?
हाँ, कहना यही चाहूंगा कि बुधादित्य योग है, साथ में जो है चंद्रमा भी बैठा हुआ है। बुधादित्य योग निश्चित तौर पर बुद्धि को बहुत प्रखर करता है, तो इसीलिए जब आप पाएंगी और साथ में चंद्रमा है, तो क्षणिक चंद्रमा जब होता है तो क्षणिक तौर पर बुद्धि का विकास जो होता है वो होता है। तो जो क्षणिक बुद्धिमान लोग हैं वो इनके साथ जुड़े हुए हैं। बहुत सारे लोग आप जब देखते हैं इस गठबंधन को तो बहुत सारे इंटेलेक्चुअल जो अपने आप को कहते हैं, लेकिन एक्चुअली वो इंटेलेक्चुअल हैं या नहीं हैं ये कह पाना थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि राहु युक्त बृहस्पति की स्थिति जो कि पंचमे से विद्या का कारक है, अपने घर से एक घर आगे बैठा हुआ है, द्वादश और द्वितीय का संबंध निश्चित तौर पर बुद्धि हरण का काम करता है, ऐसा योग, और इनकी कुंडली में वही योग बना हुआ है। तो आप पाएंगे कि जो अत्यधिक बयानबाजी होती है ना, कि ऐसे बयान आते हैं बेतुके से जिनका कोई संबंध ही नहीं है कहीं राजनीति से, आप मतलब आप सोचते हैं कि भाई ये लॉजिक क्या था। थोड़ी देर मैं सामान्य व्यक्ति हूं जिसका राजनीति से कोई बहुत ज्यादा लेना देना नहीं, लेकिन मैं सुनता हूं राजनेताओं को, इस पार्टी में बहुत सारे ऐसे राजनेता जिनको मैं सुन लेता हूं, जिनके इंटरव्यू, तो मुझे लगता है अरे ये क्या था, इससे अच्छा तो मैंने गांव के अपने जो है किसी दद्दा को बैठा दिया होता जो बुजुर्ग हैं, तो वो इनसे कुछ अधिक समझदारी की बात करते हैं। उसका कारण यही है कि पंचमेश दूषित है तो बुद्धि का जो कार्य है वो ठीक नहीं रहने वाला, और यही कारण होगा इनके अलायंस के टूटने का।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी, इतनी जानकारी दी। राधे राधे।
राधे राधे।
तो आपने जाना कि विपक्षी गठबंधन इंडिया की कुंडली क्या कुछ कह रही है। चुनाव से पहले विपक्षी गठबंधन को बनाया गया था, इंडिया नाम इसका दिया गया था, तमाम मीटिंग्स भी हुई, पटना, बैंगलोर और मुंबई में विपक्षी एकता की एक रैली भी हुई, तमाम बड़े नेता भी इसमें शामिल हुए, 28 दलों के जुड़ने की खबर आई, लेकिन धीरे धीरे ये विपक्षी गठबंधन तितर बितर होता नजर आया। सीट शेयरिंग की बात हुई थी, लेकिन कुछ ही राज्यों में सीट शेयरिंग पर फॉर्मूला जो है वो बन पाया था। लेकिन अब जो कुंडली है वो इशारा कर रही है कि चुनाव में तो इनका जीतना मुश्किल ही है, लेकिन चुनाव के बाद ये विपक्षी गठबंधन पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।